लोकसभा चुनाव में सिवान संसदीय सीट एक बार पुनः पूरे बिहार में चर्चा का विषय बना हुआ है, क्योंकि शहाबुद्दीन साहब के नाम से विख्यात सिवान का यह सीट जो है हमेशा पूरे बिहार में चर्चा का विषय रहा। जब भी सिवान का नाम आता था तो लोग कहते थे कि शहाबुद्दीन का सिवान अर्थात जहां से शहाबुद्दीन साहब लंबे समय तक सांसद रहे, उन्हीं का सिवान और आज उनकी पत्नी हेना साहब निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में अपना भाग्य आजमा रही हैं। बहरहाल राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से पूरा प्रयास किया गया कि हेना साहब को राष्ट्रीय जनता दल के टिकट पे उम्मीदवार बनाया जाए, लेकिन हेना साहब का कहना था कि मैं वसूलों की पक्की हूँ। मेरे साहब जिस प्रकार से वसूलों पे अडिग रहते थे, उसी प्रकार से मैं भी अपने वसूलों पे अडिग हूँ और निश्चित रूप से मैं एक बार कह दी हूँ कि मैं निर्दलीय चुनाव लड़ूंगी तो निर्दलीय ही लड़ूंगी। इस बार हेना साहब भी निर्दलीय चुनावी मैदान में है और निर्दलीय प्रचार कर रही हैं, लगातार विभिन्न जगह स्थलों पर जा रही हैं, शोभा यात्राओं में भाग ले रही हैं, विभिन्न पूजा पाठों में भी जा रही हैं हेना साहब और सब जगह जा कर के माथा टेकती हैं, पूजा अर्चना करती हैं और आशीर्वाद ग्रहण करती हैं। हेना साहब निर्दलीय बतौर उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ रही हैं। वहीं राष्ट्रीय जनता दल के टिकट पे जो है बिहार सरकार के पूर्व मंत्री, वर्तमान विधायक और विधानसभा के पूर्व स्पीकर अवध बिहारी चौधरी को राजद ने अपना उम्मीदवार घोषित कर दिया है। भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यूनाइटेड के एनडीए गठबंधन ने पूर्व विधायक रमेश सिंह कुशवाहा की पत्नी विजय लक्ष्मी कुशवाहा को मैदान में उतार दिया है। वहीं सिवान की लड़ाई अब और रोचक हो गई है जब सारण के बहुचर्चित समाज सेवी जीवन यादव भी निर्दलीय चुनाव मैदान में कूदने का ऐलान कर दिए हैं। जीवन यादव ने जैसे यह घोषणा की कि मैं भी सिवान के विकास के लिए, सिवान की आम आवाम और आम जनता की सेवा के लिए निर्दलीय चुनाव लड़ूंगा, तो सिवान की लड़ाई वास्तव में रोचक हो गई है। और अब जीवन यादव के चुनाव लड़ने की घोषणा के बाद सिवान की जनता में यह चर्चा होने लगी है कि जो व्यक्ति लंबे समय तक जो है बिना किसी पद पे रहते हुए सिवान का इतना विकास किया, सिवान के लोगों की इतनी सेवा की, लंबे समय से जो व्यक्ति जो है अपने आवास पर निःशुल्क मेगा कैंप चलाता है, निःशुल्क चिकित्सा शिविर चला करके एक एक मजलूम लोगों की सेवा, चिकित्सा, सबको दवा देने का कार्य जीवन यादव विगत पाँच वर्षों से छह वर्षों से अपने आवास पे करते हैं। और वैसे व्यक्ति अगर चुनावी मैदान में कूद गया है तो निश्चित रूप से सिवान की लड़ाई इस बार जो है मजे की लड़ाई होगी और रोचक लड़ाई होगी। राजनीति के पंडितों का कहना है कि जीवन यादव के आने के बाद निश्चित रूप से जो है सिवान की लड़ाई चतुर्थकोणीय हो जाएगी। अब लड़ाई अवध बिहारी चौधरी, हेना साहब, जीवन यादव और विजय लक्ष्मी कुशवाहा चारों धुरंधर जो हैं राजनीति के, चारों अब मैदान में आ चुके हैं और सिवान की लड़ाई इस कदर मजबूत होगी कि लड़ाई की जो गूंज होगी, लड़ाई की जो टंकार होगी, उसकी गूंज जो है आसमान में बैठे देव, दानव, नाग, गंधर्व और किन्नर भी सुनेंगे और कहेंगे कि देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की धरती पे चार मैदान में योद्धा आए हैं और चारों योद्धाओं के बीच इस कदर घनघोर युद्ध हो रही है कि पूरी पृथ्वी डगमग डगमग कर रही है। देव, दानव, गंधर्व जब यह देखेंगे कि पूर्व सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन की पत्नी हेना साहब निर्दलीय उम्मीदवार और सारण के बहुचर्चित समाज सेवी जीवन यादव, बिहार विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी और नरेंद्र मोदी के सिंबल पे चुनाव लड़ रही विजय लक्ष्मी कुशवाहा किस ढंग से एक दूसरे को टक्कर दे रहे हैं, यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन जीवन यादव, हेना साहब, अवध बिहारी चौधरी और विजय लक्ष्मी कुशवाहा चार उम्मीदवार अब तक सिवान के चुनावी मैदान में ताल ठोक चुके हैं और चार लोगों ने यह घोषणा कर दिया है कि मैं चुनाव लड़ूंगा। जीवन यादव के द्वारा भी लगातार जनसंपर्क अभियान चलाया जा रहा है। जीवन यादव ने अपने हजारों कार्यकर्ताओं के साथ सुहागरा धाम तक की यात्रा पूरी की और सुहागरा धाम में जाकर के पौराणिक शिव मंदिर जो बाणासुर के द्वारा त्रेता युग में स्थापित किया गया था, उस शिवलिंग पे जाते हैं जीवन यादव, वहां पूजा अर्चना करते हैं, भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करते हैं। वहां से जीवन यादव का काफिला निकलता है और सीधे आ जाता है हरिराम बाबा के यहाँ आकर के जीवन यादव जी पूजा अर्चना करते हैं और सिवान की जनता के मंगल कामना की प्रार्थना करते हुए कहते हैं कि सिवान की जनता अगर मुझे आशीर्वाद देती है तो मैं सिवान का भरपूर विकास करूंगा। इसी प्रकार से अवध बिहारी चौधरी, विजय लक्ष्मी कुशवाहा और हेना साहब के द्वारा भी लगातार जनसंपर्क अभियान चलाया जा रहा है और ये तमाम उम्मीदवार भी जो है एक एक लोगों से मिल रहे हैं, विभिन्न जगह स्थलों पे जा रहे हैं, पूजा पाठ के स्थलों पे जा रहे हैं, क्योंकि शारदीय नवरात्र का यह मौसम बासंतिक नवरात्र का चल रहा है और सब जगह जाकर के माथा टेकते हैं सभी उम्मीदवार, अपने जीत की लिए प्रार्थना करते हैं। आप मुझे मेरे पेज पे देख रहे थे, कमेंट करेंगे और ज़रूर बताएंगे कि निर्दलीय प्रत्याशी हेना साहब और निर्दलीय उम्मीदवार जीवन यादव के बीच किस प्रकार की लड़ाई होगी। कहा जा रहा है कि दोनों उम्मीदवार निर्दलीय हैं और बड़ी कांटे की टक्कर होगी। तो आप भी बताइएगा कि चार उम्मीदवार हैं अवध बिहारी चौधरी, जीवन यादव, हेना साहब और विजय लक्ष्मी कुशवाहा। आप सिवान की लड़ाई को किस रूप में देख रहे हैं, कमेंट करेंगे और जरूर बताएंगे। नमस्कार।